बाई की लंबी उमर के लिए कैसे मनाएं भाई दूज कातिक सुकर्ण पक्ष्टित्यव दिन को मनाए जाने वाले इस वाद को भाई दूज के नाम से भी जाना जाता है भाई दूज का तोहार भाई बहन इशने को मज़ूर करता है यह तोहार दिवाली के दो दिन बात बनाया जाता है भाई दोज में बहने भाई की लंबी आयों की प्रात्मा करती हैं भाई दोज पूजन विधी इस पर कर भाई अपने भाई अपने भाईयों के घर आती हैं ऐसा करने से दोनों को धन यस आयून अर्थ और सुख की प्रात्ति होती हैं इस दिन सभी बहने भाईयों को एक उची आसन पर बिठाती हैं, फिर वे उसकी धूप से आतिक उताती हैं इसके बार भाई के माथे पर रोली और चावन से तिलक करती हैं और भाई को कुछ मीठा खिलाती हैं अन्य रिती रिवाज के अनुसार बहनों दुआरा भाई को सुखा नारियल और कपड़े देने का रिवाज भी हैं भाई दूज की कता, प्रोणारिक कताओ के अनुसार युमना अपने भाईयम से मिलने के लिए ब्याकुल थी तो आज ही के दिन यम देव अपनी बहन को तर्शन दिये थे साथी यमरास ने अपनी बहन को वर्दान दिया था कि इस दिन जो भाई बहन जमना नदी में इश्णान करेंगे उन्हें मुक्ती मिल जाएगी इसलिए इस दिन भाई और बहन का युमना में नहाना भी रिशेश महत माना जाता है इसके अलावा यमी ने अपने भाई से एक बचन भी लिया था कि जिस परकार यम उसके घर आएं उसी परकार आज के दिन हर भाई अपने बहन के पास जाएंगे इस परका मुख्या उद्य से भाई और बहन के बीस प्यार और इसने की भारना को बढ़ाना है भाई दूस परका महत यह परप भाई के पड़्ती बहन के इसने का पर्ती है इस दिन बहन अपने भाई यों के लिए खुसाली की काम ना करती है साथ ही उनके उजवल भविश्य के लिए आशा देती हैं तो दोस्तों मैंने आपको बताई भाई दूज का महत और उसकी पूजन विदी तो आप भी इसी पूजन विदी से भाई दूज बनाएं और अपने भाई की आयू को दिर्व आयू बनाएं विदी से लिए स्की रपोर्ट